हाज फ्रेंस स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर आजगी इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं अगर आपके घर में भी जीयो का air fiber लगा है तो आप उसका password कैसे बदल सकते हो मेरे घर में अभी जीयो का air fiber लगा हुआ है देखिए तो मुझे इसका पासवर्ड बदलना है अगर आपके घर में जियो फाइबर या एयर फाइबर लगा है जियो का दोनों का सेम भी तरीका है लगबग अब अब अपना पासवर्ड करने के लिए आपको सबसे पहले अपने फोन में माई जियो अपलीकेशन इस्टॉल करना है वहाँ से आप अपने airfiber को पूरी तरीकर से कंट्रोल कर सकते हो तो अपने फोन में mygeo application को open कर लीजीगा तो यहाँ पर मैं चेक करता हूँ mygeo तो मैंने mygeo को open कर लिया है open करने के बाद देखिए अगर आपने इसमें login नहीं किया है यह आपका जो id नहीं बना है तो पहला id बना लिजीगा उसी नमबर से जिस नमबर से आपका airfiber लगा है आपको यहाँ मिलेगा fiber and airfiber इस पर टच करो तो आप इसके setting में पहुँच जाओगे वन आपको मिलेगा हैं पर my device थापको मिलेगा हैं पर my device इस पह करोगे वाइचनग मिल जाएगे तो आप यहां से कर सकते हो seating अगर आपको यहां नहीं मिलता है तो my device select करेएगा यहां पर आप मिलेगा fiber फाइबर पे टच करेगा आपको फिर से वही page मिल जाएगा my device पे आईएगा आने के बाद आपको ऐसा page मिल जाएगा देखिए लिखा है यहाँ पे air fiber आपका यहाँ पे नाम चेंज कर सकते हो आप password चेंज कर सकते हो तो edit password पे आईएगा और यहाँ पे आप नया password डाल दीजिए एक चीज बता दू मैं आपको आपको शायद दिक्कत आरी होगे तभी आप इस वीडियो पे आये होगे यहाँ पे password जो change होगा वो तुरंत नहीं होगा बता दू यह password लगबग एक दिन बाद change होता है मैं password कम से कम 3-4 बाद change कर चुका हूँ अगर आप अपना password यहाँ पे कोई नया डालते हो जो भी नया password डालो गया आठ डिजिट का तो वो अगले दिन अपलाई होगा यानि कि वो अगले दिन से काम करेगा आज आपका जो password है वो आज वही रहेगा अगले दिन से change हो जाएगा तो आपको नया password डाल देना है दोनों में same password और submit कर देना है आपका password आसानी से बदल जाएगा वीडियो पसंद आई है वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं किसी नई वीडियो में